नमस्कार दोस्तों, TGT PGT के अग्निपथ बैच में आप सभी धुरंधरों का मैं स्वागत करता हूं। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे UPTGT 2021 का मैथमेटिक्स का पेपर क्वेश्चन नंबर 71 से आगे कंटिन्यू। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 71 में दिया गया है limit x tends to a, limit x tends to a minus x की power a divided by x की पावर x minus a की power a is equal to -1 दिया गया। पहले हम लिमिट को हल कर लेंगे, फिर -1 के बारे में सोचेंगे कि क्या करना है उसका। चलिएगा देखते हैं। यहाँ पे ये है लिमिट x tends to a और a की पावर में x minus x की पावर में a divided by x की पावर x minus a की पावर a, है ना। पहले हम इसे हल करेंगे, देखेंगे पहले यहाँ पे अनडिफाइंड फॉर्म बन रही है क्या, अप्लाई करके देख लेते हैं। डायरेक्ट पहला काम अप्लाई करके ही देखना होता है। चलिएगा a की पावर a minus, यहाँ भी जहाँ x है वहां a रख रहे हैं और यहाँ भी हो जाएगा a की पावर a minus a की पावर a। देखो ऊपर भी जीरो बन जाएगा, नीचे भी जीरो बन जाएगा, मतलब कि ये 0/0 का फॉर्म है, अनडिफाइंड फॉर्म है, है ना। हम क्या करना होगा, जहां पे ऐसी सिचुएशन आती है हम एल हॉस्पिटल रूल का यूज कर सकते हैं। और एल हॉस्पिटल रूल क्या है, अंश और हर दोनों के टर्म्स का अलग अलग डिफरेंशिएशन कर दिया जाता है ना। करते हैं यहाँ पर डिफरेंशिएशन, अप्लाई करते हैं L hospital rule, limit x tends to a और ये a की पावर x हो जाएगा डिफरेंशिएशन और इनटू में आ जाएगा log a minus x की पावर n का क्या होता है, n into x की पावर n, है ना। ये कितना हो जाएगा a into x की power a minus 1 divided by x की पावर x का क्या होता है, x की power x into 1 plus log x, है ना। इसका डिफरेंशिएशन अलग से करके निकाल लीजिएगा। ये माइनस का जीरो हो जाएगा, जीरो लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब क्या करते हैं, एक बार लिमिट अप्लाई करके देख लेते हैं। अब तो मुझे 0/0 का फॉर्म नहीं बनेगा, है ना, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास क्या है ना, कोई अनडिफाइंड फॉर्म नहीं बनेगा। आप लिमिट अप्लाई कर दीजिए, है ना। बराबर में कितना दिया था इन्होंने, माइनस का 1 दिया था, वो अप्लाई लेके हम चल रहे हैं माइनस का 1, है ना, बराबर में -1 ये यहाँ पे गिवन है। लिमिट अप्लाई करते हैं, ये हो जाएगा a की power a into log a minus a into x की पावर, हाँ a की power a minus 1 divided by हो जाएगा a की पावर a into 1 plus का log a is equal to minus का 1। देखो a की पावर a यहाँ भी है और यहाँ से a की पावर a निकाला जा सकता, तो हमारे पास क्या बचेगा, a into a की पावर -1, है ना। तो ऊपर से a की पावर a common लीजिए, नीचे वाले a की पावर a से कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे कॉमन लेने के बाद बचेगा क्या, log a minus, देखो यहाँ पे बचा क्या, यहाँ पे a बचा हमारे पास, a into a की पावर -1, दोनों को ऐड करेंगे a की पावर 0 यानी कि 1 आ जाएगा। ये कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा और डिवाइडेड बाई हो जाएगा ये 1 प्लस का log a is equal to -1। Cross multiplication करेंगे -1 के साथ, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा log a minus 1 is equal to minus का 1 प्लस माइनस का 1 हाँ माइनस का 1 माइनस हो जाएगा log a। अब क्या करेंगे, ये -1 -1 दोनों सेम साइन है, इक्वल के दोनों से दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब क्या बचा यहाँ पे, ये हमारे पास बचा log a, इधर ले आओ तो 2 log a हो जाएगा, 2 log a बराबर 0। हम ये कह सकते हैं कि log a बराबर 0 हो जाएगा, 2 को डिवाइड में भेज देंगे, है ना, इसका बेस e ले लेते हैं, ठीक है, log a base e is equal to 0। अब देखिए हमारे पास जो लघुगणक फॉर्म होती है log b base a is equal to m, इसका जो एक्सपोनेंशियल रूप होता है वो क्या होता है, a की पावर m बराबर b। तो यहाँ पे a की जगह पे क्या है e, m की जगह पे क्या है 0 बराबर में a, है ना। तो e की पावर 0 की वैल्यू कितनी 1, 1 बराबर a, यानी कि a बराबर कितना हो गया 1 हो गया। पहला ऑप्शन सही होगा, क्वेश्चन 71 का पहला ऑप्शन सही होगा। चलेगा नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर 72। क्वेश्चन नंबर 72 है, कह रहा है कि यदि x क्या है, x is a real number then the function f x equal to x cube plus x square plus x plus 1 has, है ना। ऑप्शन दिए गए हैं, मैक्सिमम वैल्यू होगी x equal to 0 पे, या मिनिमम वैल्यू होगी x equal to 1 पे, या मैक्सिमम वैल्यू होगी x equal to -1 पे, या कह रहा है कि नाइदर मैक्सिमम नॉर मिनिमम, कोई भी वैल्यू नहीं है। चलिएगा सबसे पहले हम क्या करते हैं, एफ एक्स को लेकर चलते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं, है ना। चलिएगा एफ एक्स यहाँ पे दिया गया है, एफ एक्स इक्वल टू दिया गया है x cube plus x square plus का x plus 1। Differentiate कर दीजिए इसे, एफ डैश एक्स कितना हो जाएगा 3x square, है ना, 3x square plus का 2x plus का 1, है ना। अब देखिएगा यहाँ पे हमें क्या करना है, अगर आप निकालना चाहें तो आप एफ डबल डैश भी निकाल दीजिए। F double dash x equal to कितना हो जाएगा 6x plus का 2। एफ डैश एक्स में यहाँ पे हमें कुछ चीजें देखनी है, जैसे कि हमारा जो एफ डैश एक्स है वहां पे देखो एक्स स्क्वायर का जो गुणांक है, है ना, हम बात करें अगर a x square plus b x plus c की, है ना, ये हमारे पास बन रहा है is equal to 0 कर लेना। हम क्या करते हैं मैक्सिमा और मिनिमा के लिए हम क्या करते हैं, इसको 0 लेंगे, है ना, एफ डैश एक्स को, यानी कि f dash x equal to 0 लेंगे तो हमारी इक्वेशन क्या बन जाएगी 3x square plus का 2x plus 1 is equal to 0। यहाँ पे देखो जो a है वो क्या है, ग्रेटर देन 0 है, ग्रेटर देन 0 है, और जो इसका d आएगा वो क्या होगा, लेस देन 0 आ जाएगा, है ना। ये a greater than 0 तो d क्या हो जाएगा, लेस देन 0 हो जाएगा। और इस आधार पे जो हमारा f dash a होगा वो क्या होगा, ग्रेटर देन 0 होगा। और ऐसी कंडीशन में जब f dash a है ना ग्रेटर देन 0 हो फॉर ऑल x, है ना, प्रत्येक x के लिए, फॉर ऑल x, प्रत्येक x के लिए, तो क्या होगा, ना तो फंक्शन हमारा मैक्सिमा होता है ना तो मिनिमा होता है, यानी कि नाइदर मैक्सिमा नॉर मिनिमा, यानी कि कौन सा 72 में ऑप्शन सही होगा, डी होगा। चलेगा, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 73 देखते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 73 एक अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है कि the multiplicative group, है ना, एक ग्रुप दिया गया है हमें यहाँ पे, है ना, एक मल्टीप्लिकेटिव ग्रुप दिया गया है, ग्रुप में एलिमेंट्स है हमारे पास 1 है, माइनस का 1 है और i है और माइनस का i है, है ना। अच्छा, is a cyclic group, कह रहा है ये एक साइक्लिक ग्रुप है, it's generator are, कह रहा है इसके जनरेटर कौन कौन से होंगे। देखो जनरेटर कौन कौन से होंगे जिसकी मदद से ग्रुप के सारे एलिमेंट प्राप्त किए जा सके, वो क्या होगा, जनरेटर होता है। तो पहले हम 1 के लिए चेक करते हैं, तो 1 की पावर 1 करेंगे तो 1 आएगा, 1 की पावर 2 करेंगे 1 आएगा, ये 1 ही आता जाएगा। मतलब कहने का ये है कि 1 जनरेटर नहीं हो सकता, क्योंकि 1 से हम माइनस के 1 को नहीं ला सकते, आई को भी नहीं ला सकते, माइनस के 1 को, माइनस के आई को भी नहीं ला सकते। मतलब कि जिन जिन ऑप्शंस में 1 है वो जनरेटर्स नहीं हो सकते, इसमें 1 है ये भी जनरेटर नहीं होंगे और ये भी नहीं होगा। अब मामला फंसा है कि सी और डी में कि आई और माइनस आई, तो हम देखते हैं पहले आई को ट्राई करते हैं ना, आई को ट्राई करते हैं तो आई की पावर 1 तो ये आई आ जाएगा, आई की पावर 2 करेंगे तो ये माइनस का 1 होगा, आई स्क्वायर माइनस 1 होता है, आई की पावर 3 ये कितना हो जाएगा, माइनस का आई हो जाएगा, है ना। आई की पावर 4 करेंगे तो कितना हो जाएगा, प्लस का 1 हो जाएगा। देखिए यहाँ पे सारे एलिमेंट आई से आ रहे हैं, मतलब आई एक जनरेटर हो सकता है, आई एक जनरेटर कंफर्म हो चुका है कि एक आई जनरेटर है। देखते हैं माइनस आई को भी चेक कर लिया जाए, एक एलिमेंट हमारे पास और है माइनस आई, तो देखते हैं माइनस आई, तो माइनस आई की पावर 1 करेंगे तो आई आएगा, माइनस आई की पावर 2 करेंगे माइनस का 1 आएगा, माइनस आई की पावर आप 3 करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस, पहले माइनस निकल जाएगा तो ये प्लस का आई आ जाएगा, है ना। फिर आप अगर माइनस आई की पावर 4 करेंगे, आई की पावर 4 करेंगे, है ना, आई की पावर माइनस तो ये माइनस का आई क्यूब आएगा और प्लस का आई आ जाएगा, ठीक है, और ये प्लस का 1 आ जाएगा। आई की पावर आप 5 करेंगे तो देखो यहाँ पे आई की पावर 4 की वैल्यू 1 यानी कि आई आ जाएगा। कुल मिला के यहाँ से भी देखो 1 भी मिल गया, आई भी मिल गया, माइनस 1 भी मिल गया, आई भी मिल गया और ये 1 मिल गया और ये आई, आई तो पहले ही मिल गया, तो वैसे माइनस का आई था, सॉरी माइनस का आई था, है ना। यानी कि सारे एलिमेंट्स मिल रहे हैं, मतलब कि इस मल्टीप्लिकेटिव ग्रुप के जो हमारे पास जनक होंगे, मीन जनरेटर्स होंगे, वो क्या होंगे, आई भी हो सकता है और माइनस का आई, ये दोनों है, है ना। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, सी, सी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 74 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 74 में वक्र दिया गया है हमें, कहना the tangent of the curve x is equal to 280 square by 1 plus t square, y is equal to दिया गया है 280 क्यूब। हमें सबसे पहला क्या काम करना है, हमें पॉइंट फाइंड कर लेना है at t is equal to 1/2, t is equal to 1/2 पर वो पॉइंट निकाल लो जहां से ये रेखा होके गुजरेगी, है ना। चलेगा, हमें टेंजेंट ऑफ कर्व निकालना है, यानी कि स्पर्शी का समीकरण निकालना है। ये स्पर्शी का समीकरण दिया गया है, तो एक ऐसा बिंदु होगा x और y से मिलकर जो बनेगा, यहाँ से होके गुजरेगी। तो एक काम करते हैं, हम पहले बिंदु निकाल लेते हैं, अगर एक दो ऑप्शन ज्यादा नहीं फंसेंगे, एक ही ऑप्शन हो सकता है अलग हो जाए, चेक कर लेते हैं पहले, है ना, कितना है। और t is equal to दिया गया 1/2, t is equal to 1/2 रखेंगे तो x का मान कितना हो जाएगा, x is equal to कितना हो जाएगा 2a into 1/2 का मतलब क्या हो, 1/4 बन जाएगा ना, t square है यहाँ पे। फिर कितना है 1 प्लस टी स्क्वायर का मतलब क्या हो गया 1/4, ये कितना हो जाएगा कैंसिल मत करें अभी, 2a/4 और ये हो जाएगा 5/4 से 4 कैंसिल हो जाएगा, x का मान आ गया 2/5। इसी तरह y का मान निकाल लिया जाए, y का मान कितना आ जाएगा 2at³ बट्टा में 1 प्लस t² दिया गया है। 2at³ का मतलब कितना हुआ 1/8, 1 प्लस स्क्वायर का मतलब हुआ 1/4, इसे इससे काट 4 बटे a बट्टे 4 और ये 5/4 आ जाएगा, 4 से 4 कैंसिल, तो y का मान आ गया a/5। यानी कि हमारे पास जो पॉइंट्स बन गए है ना, जो बिंदु बन गया है ना, जो बिंदु बन गया, मान लो कुछ भी नाम दे दो, P दे दो बिंदु है ना, इस बिंदु P के निर्देशांक, मान लीजिए कर्व है, हमें इसकी ये स्पर्शिका समीकरण निकालना था, इस वाले पॉइंट P के जो निर्देशांक आ गए हैं, कोऑर्डिनेट आ गए हैं, x की वैल्यू कितनी आई इसमें 2a/5 आई है और y की जो वैल्यू आई है वो आई है a/5 है ना, a/5 है ना। अगर इन दो, ये दोनों ये पॉइंट्स मान लो कि रेखा का समीकरण ये हो सकता है या ये होगा या ये होगा ये होगा, ये पॉइंट्स हम सेटिस्फाइड करवा दें। अगर हम इसमें मान लीजिए पहले वाले ऑप्शन में सेटिस्फाइड करवाते हैं ना, कोई एक ही सेटिस्फाइड करेगी, ठीक है। चलिए 13x minus का 16y equal to 2a है, हम ये पॉइंट सेटिस्फाइड करेंगे क्योंकि ये पॉइंट इसमें स्थित है और स्थित है तो इसे सेटिस्फाइड करना पड़ेगा। जहां पे x है वहां पे 2a/5, जहां पे y है a/5 रखते हैं, देखते हैं हो सकता है कि LHS RHS आ जाए, है ना। 13 गुणे x की जगह कितना रखना है 2a/5 minus 16 गुणे a/5 है ना, ये कितना हो जाएगा 13 और दूनी 26, 26 माइनस 16, 26 में 26a में 16a घटेंगे तो कितने बचेंगे 10a बटा में कितना है 5, 5 एकन्नम 5, 5 दूनी 10, 2a है ना, 2a आ रहा है, देखो सेटिस्फाइड कर रहा है ना, 2a यहाँ भी आ रहा है, 2a यहाँ भी आ रहा है, यानी कि LHS RHS दोनों इक्वल आ रहे हैं, यानी कि कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारे पास, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 13x minus 16y। बाकी आप अन्य ऑप्शन ट्राई कर लीजिएगा, किसी में सेटिस्फाइड नहीं करेगा। चलेगा नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर 75, 74, एक बेहतरीन क्वेश्चन है ना, आसान और बेहतरीन क्वेश्चन। अब देखिएगा यहाँ पे नेचुरल नंबर्स दी गई है ना, नेचुरल नंबर्स का सम है ना, तो भी बात करेंगे इसके बारे में और थोड़ी सी डिटेल में, पहले इस क्वेश्चन को लगाते हैं, है ना। ये दिया गया है लिमिट n, n मान लो इसे n को मानेंगे x जैसे लगाते हैं, n tends to infinity और ये x square है प्लस 2 स्क्वायर है प्लस 3 का स्क्वायर है plus dot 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 n square है ना, divided by n cube, n cube दिया गया है। अब देखो ऊपर क्या है, नेचुरल नंबर्स हैं कुछ, उनके स्क्वायर का सम है, है ना। n प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग वो कितना होता है, limit n tends to infinity, ये होता है 1/6 n into n plus 1 into 2n plus 1 है ना, ये योग होता है इनका n numbers का बटा n cube. एक काम करेंगे, हम यहाँ से n common निकालेंगे क्योंकि n tends to infinity जब भी होता है तो अगर हम यहाँ रखेंगे, अभी रख देंगे डायरेक्ट तो इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी बन जाएगा ना, दोनों जगह पे हमें क्या करना है, limit n tends to undefined यानी कि इन्फिनिटी 1। देखो एक n तो ये पहले से है, एक n यहां से कॉमन निकालेंगे और एक n यहां से कॉमन निकालेंगे, मतलब n cube हम ले रहे हैं कॉमन। ये n तो अपनी जगह पे है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक n यहाँ से जब निकलेगा तो 1 प्लस जहां नहीं होगा वहां भाग हो जाएगा, तो भाग हो गया ये यहाँ से n निकल गया तो 2 बचा, 2 प्लस 1 बटा n और डिवाइडेड बाई n cube, है ना। हम क्या करेंगे, n cube से n cube को कैंसिल आउट कर देंगे, है ना, करते हैं कैंसिल आउट। ये हो जाएगा limit n tends to undefined 1/6, है ना, कितना है 1 प्लस 1 बटा n into 2 plus 1 बटा n। अब क्या करें, लिमिट को आप अप्लाई कर दीजिए, 1/6 इंटू 1 प्लस 1 बटा इन्फिनिटी और a 2 plus 1 by infinity. 1 by infinity की वैल्यू, इन्फिनिटी की वैल्यू 0 होती है, 1/6 इंटू ये 1 बचेगा, 0 हो जाएगा और ये भी 0 हो जाएगा इंटू 2, है ना, 2 1 2, 2 3 6, है ना, कितना आया 1/3। 1/3 कौन सा ऑप्शन सही है यहाँ पे, बी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा 75 में। आगे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 76 देखेंगे। दो रेखाएं दी गई हैं हमें। अच्छा, एक रेखा का समीकरण दिया गया है ये और ये, इन दोनों के बीच की दूरी दी है, निकालनी है, है ना। जब भी कभी हमें इस प्रकार की दो रेखाएं दी जाती हैं और उनके बीच की दूरी निकालनी होती है तो ये दोनों समांतर रेखाएं, एक बात तो कंफर्म हो चुकी है, है ना। एक काम करेंगे, ये पहली वाली जो रेखा है क्या है, x plus 2y बराबर में 5 ना, x plus 2y बराबर में 5, और दूसरी वाली रेखा से आपको 2 कॉमन ले लेना है। आप यहाँ से 2 जैसे ही कॉमन लोगे तो आ जाएगा x plus 2y बराबर में कितना 11, और x plus 2y बराबर आ जाएगा 11/2, है ना, 11/2। चलिएगा इस लाइन को भी लिख लीजिए, x plus 2y बराबर में 11/2। ये दोनों समांतर रेखाएं हैं और इन दोनों रेखाओं के बीच की दूरी निकालना है। तो हमें क्या करना होता है, पहले तो मूल बिंदु से आप दूरी निकालिए, है ना। पहले वाली रेखा के मूल बिंदु से दूरी कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगा, देखते हैं, पहले वाली रेखा की मूल बिंदु से दूरी, है ना, मूल बिंदु से डाले गए लंब की लंबाई निकाली जाती है, 5 बटे आ जाएगा 0, 0, ये होता है ax1 plus by1 plus c, है ना, कि सॉरी हमारे पास अगर रेखा होती ax plus by plus c और x1 y1 से ax plus by plus c equal to 0 की किससे x1 y1 से डाले गए लंब की लंबाई, है ना, डाले गए लंब की लंबाई परपेंडिकुलर की जो लेंथ होती है वो क्या होती है, ax1 plus by1 plus c divided by under root x का गुणांक जो होगा a square plus b square. मूल बिंदु से क्या होती है, मूल बिंदु वाले में ये वाला टर्म नहीं होता है ना, सीधा c by under root a square plus b square. तो यहाँ पे c कितना है 5, 5 बटे under root a square plus b square, यानी कि 1 प्लस 4 है ना, यानी कि ये आ जाएगा 1 5 बटा में रूट 5 है ना, 5 बटा में रूट 5। ऐसे d2 निकाल लेते हैं, d2 कितना आ जाएगा 11 बटे 2 बटा अंडर रूट 5, वो भी आ जाएगा, सेम कोफिशिएंट है वहां पे भी, है ना। अब देखिएगा, यानी कि इसे हम लिख सकते हैं 11 बटे 2 अंडर रूट 5। अब हमें इन दोनों समांतर रेखाओं के बीच की दूरी निकालनी है ना, दोनों के बीच की दूरी निकालनी है, डिस्टेंस निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे डिस्टेंस, सीधा क्या करते हैं, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, दोनों को क्या करो आप घटा दीजिए, है ना। मॉडुलस में ले लेंगे कि प्लस का ही चाहिए हमें, है ना। चलो इस दूसरे वाले में पहले वाला घटा देते हैं, बड़ा लग रहा है ना, चलो छोटा ही है वो तो, है ना। हाँ 5 बटा में 2 5 बटे में आ गया अंडर रूट 5, माइनस करना है 11 बटे 2 अंडर रूट 5 से, है ना। घटा दीजिए भाई, 2 का 2 एलसीएम लोगे, है ना। एलसीएम कितना आ जाएगा यहाँ पे, एलसीएम आएगा 2 अंडर रूट 5, 2 अंडर रूट 5 आएगा एलसीएम, ये कितना हो जाएगा 5 दूनी 10, है ना। ये 10 माइनस का 11, है ना, मॉडुलस लगा हुआ, कोई घबराने वाली बात नहीं है। कितना आ जाएगा 1 बटे 2 अंडर रूट 5, है ना, 1 बटे 2 अंडर रूट 5। कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए आगे चलेंगे। कह रहा है यदि एक त्रिघात समीकरण इतना है का एक शून्यक तो अन्य दोनों शून्यकों का गुणनफल, है ना। अब देखिएगा यहाँ पे त्रिघात है तो यहाँ पे हमें पता है कि इसके कितने जीरो होंगे, 3 जीरो होंगे, यानी कि 3 शून्यक होंगे। शून्यक का मतलब क्या होता है कि जो ये पॉलिनोमियल दिया गया है, जो बहुपद दिया गया है, इसमें कोई ऐसी वैल्यू x की रखी जाए जिसकी वजह से इस पूरे पॉलिनोमियल का मान जीरो हो जाए, तो उसे हम लोग शून्यक यानी कि जीरोज बोलते हैं। चलेगा, हम मान के चल रहे हैं यहाँ पे कि इसके 2 3 जीरो, एक तो दिया गया है अल्फा बराबर -1 मान लेते हैं, इसके अलावा जो है एक बीटा है और एक गामा है। अच्छा ये बताओ अल्फा -1 जो है यानी कि अल्फा बराबर जो -1 इसे सेटिस्फाइड करेगा कि नहीं? बिल्कुल करेगा, क्योंकि इसका जीरोज है, है कि नहीं। अगर ये इसका जीरोज है तो उसे सेटिस्फाइड करेगा, सेटिस्फाइड करेगा तो सेटिस्फाइड करवा दो, जहां जहां भी x है वहां पे -1 पुट कर दीजिए, है ना। सेटिस्फाइड करवाएंगे कुछ वहां से रिलेशन निकल के आएगा, है ना। चलेगा x बराबर -1, है ना, दिए गए त्रिघात बहुपद में रखने पर रखते हैं, ये हो जाएगा -1 का क्यूब प्लस वैल्यू जीरो हो जाएगी क्योंकि है इसका सोल्यूशन ना, यानी कि इसका जीरो है, माइनस स्क्वायर हो जाएगा और ये b minus का बी और ये हो जाएगा 1, माइनस का 1 रखना है यहाँ पे, प्लस का c equal to 0 है ना, क्योंकि उसे सेटिस्फाइड करेगा इसलिए क्या हो जाएगा 0। ये हो जाएगा माइनस का 1 और ये हो जाएगा प्लस का a और माइनस का b plus का c is equal to 0। एक रिलेशन यहाँ पे हमें मिल चुका है। अब देखिएगा हमें क्या करना है, गुणा निकालना है, तीनों का गुणा, alpha into beta into gamma equal to कह रहा है अन्य दोनों शून्यकों का गुणनफल क्या होगा। तो गुणनफल क्या हो जाएगा, ये होता है माइनस डी बाई ए है ना, minus d by a, d मतलब कि अचर पद और ए मतलब कि एक्स क्यूब का गुणांक है ना। अचर पद क्या है यहाँ पे सी है ना, माइनस का सी बटे और उसका गुणांक क्या है 1, अल्फा कितना है माइनस का 1, बीटा गामा हमें नहीं पता, बीटा गामा नहीं पता, बीटा इंटू गामा निकालना है। देखो इस -1 से -1 कैंसिल हो जाएगा, beta into gamma is equal to हो जाएगा सी है ना, beta into gamma equal to c हो जाएगा। सी का वैल्यू यहां से निकाल लो, सी बराबर कितना हो जाएगा यहाँ पे, ये बी हो जाएगा माइनस का ए हो जाएगा प्लस का 1 हो जाएगा है ना, b minus a plus 1 c का वैल्यू, यानी कि beta into gamma is equal to कितना हो जाएगा b minus a plus 1, c की वैल्यू यहाँ पे रख दे रहे हैं। ये आ गया हमारा b minus a plus 1, b minus a plus 1। कौन सा ऑप्शन सही होगा, क्वेश्चन नंबर 77 यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट होगा। चलिएगा इसके बाद चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 78। 78 भी एक अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे हमें स्थित सदिश दिया गया है, शानदार। कह रहा है बिंदुओं ए बी सी डी के स्थित सदिश क्रमशः इतने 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 हैं, है ना। हम स्थित सदिश को पॉइंट में कन्वर्ट कर लेंगे। कह रहा है यदि बिंदुओं ए बी सी तथा डी एक ही समतल में है, ये क्या कह रहा है कि जो point A B C D है वो लाई कर रहे हैं सेम प्लेन, है ना, सेम प्लेन में लाई कर रहे हैं। देखते हैं तो एक ही प्लेन में हम रख लेते हैं इनको, पॉइंट ए, और थोड़ा सा इधर रखना चाहिए, जगह मिल जाए जिससे थोड़ा बड़ा क्वेश्चन हो सकता है ये। ए बी, हाँ ये पॉइंट ए हो गया हमारा, और ये हो गया बी, और ये हो गया सी, ये हो गया डी, है ना। ये सारे पॉइंट्स चुपचाप रख दिए। हमें क्या करना है, इन सभी के पॉइंट्स रख लेने हैं, कन्वर्ट करके क्या करना है, इन्हें रख लेना है। हाँ ए बी सी डी सारे मिल गए हैं। हम इनको वेक्टर फॉर्म में ना लिख के, यानी कि इन्हें हम लिखेंगे बिंदु रूप में लिख लेते हैं। ठीक, रखते हैं यहाँ पे। एक देखो ए वाला जो है 3 2 3 -2 -1 है ना, एक एक कोऑर्डिनेट फॉर्म में रखो इन्हें, ये हो जाएगा, थोड़ा सा आसानी रहेगी, है ना, रख वैसे भी सकते हैं, -1 -1 है ना। और बी के कोऑर्डिनेट दिए गए हैं, 2 हो जाएगा, 3 हो जाएगा, माइनस का 4 हो जाएगा। सी वाले के पास आ जाओ, माइनस का 1 1 2 है ना, माइनस का 1, 1, 2। डी वाले के पास चलते हैं, डी आ जाएगा 4, 5, लैम्डा, है ना। अब देखिएगा हमें ये बताना है कि जो ए बी सी डी है वो कह रहा है सेम प्लेन में है, तो हमसे कह रहा है लैम्डा का मान क्या होगा। तो एक बात आपको बता दें, इस दौरान जो ये बॉक्स प्रोडक्ट होगा, है ना, यानी कि वेक्टर ए बी, कौन सा, AB, AC और AD, है ना। ये क्या होगा, AB और AC और AD, ये क्या होगा, जीरो होगा, है ना। इस अगर ये एक समतली है तो इन वेक्टर्स का जो बॉक्स प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा, जीरो होगा। तो हम पहले AB निकाल लें। AB मतलब B minus A, है ना, B minus A, C minus A, AD मतलब D minus A, यानी कि D का स्थित सदिश माइनस A का स्थित सदिश, यानी कि D का पोजीशन वेक्टर माइनस A का पोजीशन वेक्टर। तो हम पहले निकालें यहाँ पे AB, है ना, AB निकालिएगा। जैसे निकालते हैं AB को हम पहले पॉइंट्स में निकाले ले रहे हैं, AB को आप पॉइंट्स में निकालेंगे तो निकल के आ जाएगा माइनस का 1 5 माइनस 3, है ना, पॉइंट्स में ही निकाल रहे हैं, माइनस का 1 5 माइनस का 3 निकल जाएगा। इसी तरह से आप निकालिएगा AC, AC मतलब C का पोजीशन वेक्टर माइनस A का, C का देखो माइनस का 1 माइनस का 3, है ना, तो ये माइनस का 4 बन जाएगा, ये यानी कि आ जाएगा माइनस का 4 और फिर 1 माइनस माइनस 2 यानी कि 1 प्लस 3 यानी कि 3 बन जाएगा। फिर ये हो जाएगा, ये भी हो जाएगा 3, है ना, 2 माइनस माइनस 1 यानी कि 3 बन जाएगा। इसी तरह से आप AD निकालिए, AD निकलेगा वेक्टर AD यानी कि D का स्थित सदिश माइनस A का स्थित सदिश निकालिएगा, ये निकल आएगा आपका 1, 7, लैम्डा प्लस 1, ठीक है। अच्छा निकल आया तो अब इनका क्या करना है, बॉक्स प्रोडक्ट पता है हमें कि जीरो हो जाएगा, है ना, थोड़ा सा इसे ऊपर करते हैं, बॉक्स प्रोडक्ट जीरो हो जाएगा, हाँ करते हैं इसे जीरो, ठीक है। और AB रख लेते हैं, AB कितना है, माइनस का 1 है, 5 है, माइनस का 3 है, और AC कितना है, माइनस का 4 है, 3 है, 3 है। AD कितना है, 1 है, ये 1 है और ये 7 है और ये लैम्डा प्लस 1 है। ये क्या होना चाहिए, जीरो होगा। किस लिए, क्योंकि ये ABCD जो है सेम प्लेन पे लाई कर रहे हैं, यानी कि ये एक समतली है, एक समतली है, चलेगा। इसे अब आप हमें क्या करना है, ओपन करना है। ओपन करेंगे तो ये माइनस का 1 हो जाएगा, माइनस का 1, ये छूटेगा, ये छूटेगा, 3 लेमडा प्लस 3, है ना, 3 लेमडा प्लस 3 माइनस ये छोटा और ये छोटा, ये छोटा, 3 लेमडा माइनस 21, है ना, माइनस का कितना हो जाएगा, माइनस का 21, माइनस का 5 लिया। अब इसके अलांग ओपन करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का 4, माइनस का 4 लेमडा का पहले गुणा कर लो, माइनस का 4 लेमडा और माइनस का 4 और ये माइनस का 3 हो जाएगा, है ना, माइनस का 3 प्लस सॉरी माइनस का 3 है तो माइनस का 3 के अलांग करो, ये छूट जाएगा, माइनस का 28 और माइनस का 3, है ना, माइनस का 28 माइनस का 3 मतलब कितना हो गया, माइनस का 31, इक्वल टू 0 है, ये मत भूलिएगा, इक्वल टू 0 चलेगा। माइनस 1 का मल्टीप्लाई करो तो ये माइनस का 3 लेमडा हो जाएगा, माइनस का 3 लेमडा, 18 में 3, 21 में 3 घटा देंगे तो 18 बचेगा और ये प्लस का 18 हो जाएगा जब माइनस का मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, प्लस का 18 हो जाएगा। इसी तरह से ये हो जाएगा प्लस का 20 लेमडा और ये हो जाएगा हमारा 35, 4 3 7, 7 15 35 हो जाएगा, 35 प्लस इधर आ जाएगा 93, है ना, प्लस 93 is equal to 0। देखिएगा ऊपर से थोड़ा सा, है ना। अब देखो 3 लेमडा है ये और ये है 20 लेमडा, सब्ट्रैक्ट कर देंगे 17 लेमडा बचेंगे, तो ये 17 लेमडा बचेंगे, 17 लेमडा, और इन सभी को जोड़ लेंगे तो प्लस का आ जाएगा ये 146, है ना। लेमडा इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस का 146 बटा में 17 आ जाएगा, और यहाँ पे ये आंसर हो जाएगा। ऑप्शन कौन सा सही होगा, ए ऑप्शन करेक्ट होगा। एक बेहतरीन क्वेश्चन है, समतली वाला एक क्वेश्चन खटक जाता है, इसे आप ध्यान रखिए इस कॉन्सेप्ट। चलिए यहाँ पे एक बेहतरीन क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 71 है ना, एसएससी वालों का क्वेश्चन है, ये उठा के यहाँ पे पटक दिया गया। हमें वैल्यू निकालनी है इसकी, x cube minus 1 upon x cube। तो इसका पहले फॉर्मूला करेक्ट रख देते हैं, है ना। क्या है, एक्स क्यूब माइनस का 1 बाई एक्स क्यूब क्या हो जाएगा, एक ब्रैकेट में ए माइनस बी होता है तो एक ब्रैकेट में x minus 1 by x, दूसरे ब्रैकेट में होता है x square plus x square और प्लस का 1 हो जाएगा, है ना। ये देखो यहाँ पे इसकी तो वैल्यू हमें पता है, इसकी निकल जाए तो मामला सेट हो जाएगा। तो निकालते हैं यहाँ पे ये x square plus 1 by x square हमें 11 दिया गया है। हम क्या करें, माइनस वाला बनाना है, x minus 1 का होल स्क्वायर बनाना है, हमें क्या करना होगा, दो इधर भी घटा दें, दो इधर भी घटा दें, है ना। अब देखो इसे हम लिख सकते हैं x square plus 1 by x square minus का 2 into x into 1 by x is equal to इधर 9 हो जाएगा। दोनों तरफ हमने 2 क्यों घटाया, अब आपको समझ में आ गया होगा कि हमें x minus 1 का whole x minus 1 by x का होल स्क्वायर बनाना। तो देखो a square plus b square minus 2ab, है ना, ये बन गया x minus का 1 बाई एक्स का whole square is equal to 9। दोनों तरफ वर्गमूल लेंगे, x minus 1 by x is equal to 9 का वर्गमूल कितना होता है 3, है ना, ये आ गया 3। चलिए अच्छा, इसकी वैल्यू 3 आ गई। अब यहाँ पे सारी वैल्यू पुट कर दीजिए, 3 और गुणा इधर कितना है x square plus 1 by x square की वैल्यू 11 है प्लस 1 है, है ना, कितना हो जाएगा 3 गुणे 12, 12 3 कितना हो जाएगा 36। कौन सा ऑप्शन सही होगा यहाँ पे, डी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। चलेगा, इसके बाद बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 80, है ना। क्वेश्चन नंबर 80 एक बेहतरीन क्वेश्चन है। यहाँ पे हमें निकालना है कि b minus, यदि b minus c का whole square comma c minus a का होल स्क्वायर और a minus B का होल स्क्वायर समांतर श्रेणी में दिए गए हैं। अच्छा, ये समांतर श्रेणी में दिए गए हैं तो इनका जो सर्वांतर होगा यानी कि कॉमन डिफरेंस होगा वो सेम होगा। ये कितना हो जाएगा, c minus ए का होल स्क्वायर, यानी कि क्या होता है T2 minus T1 equal to, ये हो गया हमारा T1 T2 T3, है ना। कॉमन डिफरेंस सेम करेंगे, T2 minus T1 equal to होगा T3 minus T2 के, है ना। ये हो जाएगा सी ए माइनस 1 का होल स्क्वायर माइनस इसमें सब्ट्रैक्ट करेंगे बी माइनस सी का होल स्क्वायर बराबर होगा किसके, ए माइनस बी यानी कि T3 minus T2 के, है ना, माइनस का ये सी माइनस ए का होल स्क्वायर। चलिएगा इसमें a square minus b square apply करते हैं। अप्लाई करेंगे जैसे ही a square minus b square, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, है ना।
कितना बन जाएगा ये, c minus a plus b minus c, दूसरे ब्रैकेट में a minus b, c minus का a और माइनस का b plus c equal to हो जाएगा एक ब्रैकेट में a minus b plus c minus का a और दूसरे ब्रैकेट में a minus का b minus का c हो जाएगा प्लस का a हो जाएगा ना। चलिए आप कैंसिल करते हैं, क्या क्या कैंसिल हो रहा है, यहाँ से ये कैंसिल हो रहा है और यहाँ पे ये कैंसिल हो रहा है। आगे देखिए अब यहाँ पे बचा क्या हमारे पास, यहाँ पे b minus ए बच रहा है ना। हम यहाँ से माइनस कॉमन लेंगे, इसे a minus B बनाएंगे, हमने इसे a minus B बना लिया, माइनस चुपचाप रख लेते हैं, है ना। और ये क्या है, यहाँ पे हो जाएगा c minus का a और माइनस का b plus c। अभी यहाँ हम कुछ भी नहीं कर रहे, बराबर में देखो यहाँ पे b minus c, c minus minus का b plus c लिखा है, माइनस कॉमन ले लीजिए तो b minus सी बन जाएगा और ये हो जाएगा a minus b minus c plus a, है ना। कुछ भी नहीं करना अभी। अब देखिएगा ये माइनस माइनस दोनों कैंसिल हो गए। यहाँ पे आओ, c minus ए है ना, और b minus सी से हमें इसे डिवाइड करना है। देखो यहाँ पे जब माइनस कॉमन लेंगे, हम चाह रहे हैं बट्टे में ये b minus सी को हम इधर ला रहे हैं, ये b minus सी यहाँ आ जाएगा और बीच में माइनस कॉमन ले रहे हैं, माइनस जैसे ही हम कॉमन लेंगे तो ये b minus सी लिखा है ना, माइनस का b plus सी, तो ये हो जाएगा b minus सी, है ना। माइनस का b अभी माइनस का था, माइनस हमने कॉमन लिया तो अब वो प्लस का हो गया, वो माइनस हो गया, बटे में b minus c equal to, है ना। अब ये टर्म्स उधर जा चुका है, माइनस से माइनस कैंसिल हो चुके हैं ना, उसको बिल्कुल सोचना नहीं है। ये कितना हो जाएगा, b minus सी इधर जा चुका है, a minus B इसके नीचे लाओ, a minus B बटा में a minus B, और माइनस यहाँ पे भी कॉमन ले लो, ये माइनस सी प्लस ए लिखा तो क्या हो जाएगा, माइनस जैसे कॉमन लेंगे c minus ए बटा में हो जाएगा a minus का b, है ना। ये कैंसिल होगा 1 आ जाएगा और ये कैंसिल होगा 1 आ जाएगा। तो ये देखो यहाँ पे c minus का a बटा में b minus c is equal to, है ना, इक्वल टू, ये तो कैंसिल आउट हो गए, है ना, एक आ गया ना, सॉरी कैंसिल कहाँ हुआ, जीरो थोड़ी आया। ये माइनस का 1 बराबर में ये भी 1 आ गया और माइनस सी माइनस का ए बटे ए माइनस बी, है ना, थोड़ा सा और कर लेना चाहिए, तो इधर ले जाएंगे तो 2 बन जाएगा ये 2, तो कितना हो गया c minus का ए बटा में b minus सी माइनस इधर आ जाएगा c minus ए बटे a minus b is equal to 2 आ गया। अच्छा c minus ए यहाँ भी है, यहाँ भी है, कॉमन लेंगे, ऊपर रहेगा कॉमन, इस साइड ले जाएंगे तो 2 के बट्टे में चला जाएगा, है ना। ये हो जाएगा 1 by b minus c is equal to, है ना। अब ये माइनस माइनस क्या प्लस का आएगा, है ना, प्लस हो जाएगा यहाँ पे, भाई इधर का माइनस था उधर आएगा तो प्लस हो जाएगा।
b minus c और प्लस में था 1 by a minus b is equal to 2 बटे c minus ए। अब देखो यहाँ पे अगर ये दोनों, ये अगर समांतर श्रेणी में होता हो तो 2 by c minus a equal to 1 by b minus c plus 1 by a minus b, ये वाली कंडीशन बनती। यानी कि कहने का मतलब ये है कि अगर ये समांतर श्रेणी में है, ये भी किस श्रेणी में होंगे, समांतर श्रेणी में होंगे। तो एक बात याद रखना, इस प्रश्न को आपको एग्जाम में करना नहीं है, करना नहीं मतलब अटेम्प्ट करने की बात नहीं कर रहे, हम कह रहे हैं कि हल नहीं करना है। ये आपकी एक ऐसी डायरी होना चाहिए जिसमें ये प्रश्न लिखा हो और ये प्रश्न आपको याद हो, है ना। इस टाइप के मुश्किल से 10 प्रश्न होंगे जो आते हैं बार बार, उन्हें आप मैं लाऊंगा जब भी सीरीज शुरू करूंगा चैप्टर की, तो वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिन्हें आपको लिख के याद करना है वो भी लेके आऊंगा, आप इन्हें करिएगा, जरूर करेंगे, ठीक है। चलेगा, क्वेश्चन नंबर हम देखते हैं यहाँ पे 81, 81। क्वेश्चन नंबर 81 कह रहा है कि ABC तीन आदमी है, है ना, एक काम को 500 रुपए पर ठेका लेते हैं, है ना, मतलब लेते हैं, काम पर लेते हैं। ए और बी एक साथ मिलकर के कितना 2/5 भाग, यानी कि ए और बी जो है ना 500 रुपया का ठेका है, और ए प्लस बी जो है ना वो 2 बटा मिलकर 2/5 भाग कर लेते हैं, यानी कि सी के लिए कितना बचा 3/5 भाग, है ना, मतलब सी को कितना करना है 3/5 भाग। भाई जिसका जितना काम उसकी उतनी हिस्सेदारी, है ना। तो सी का भाग कितना हो जाएगा 500 रुपए में, 3/5 भाग उसने काम किया तो 500 रुपए में उसके उतना भाग लगा देते हैं, 5 का 5 और ये कितना हो जाएगा 100 आ जाएगा, है ना, कितना हो जाएगा भाई 300। तो उसके कितने रुपए बन रहे हैं 300। कौन सा ऑप्शन सही होगा, पहला ऑप्शन करेक्ट होगा, है ना, 81 में पहला ऑप्शन करेक्ट होगा, यानी कि सी के कितने रुपए बन रहे हैं 300 रुपए। इसके बाद देखना 82, है ना, इसे करने के तो दो मेथड है, तो जो सबसे आसान है उसकी बात करेंगे, है ना। आप उसे पहले तो 1 by under root 2 plus I by under root 2 करके इसे आप डिमॉस थ्योरम का यूज करके भी कर सकते हैं, आइलर और डिमॉस दोनों का प्रयोग करके कर सकते हैं, लेकिन हम करेंगे इसे थोड़ा सा अलग, है ना, छोटा करना है हमें। देखो यहाँ पे लेके चल रहे हैं हम इसे 1 प्लस आई की पावर में अगर हम स्क्वायर ले लें तो स्क्वायर लेंगे तो ये कितना होता है भाई, ये 2i होता है, सभी को पता है, इसके बराबर होता है ये 2i, 2i का स्क्वायर आ जाएगा ना, ए स्क्वायर 2i हो जाएगा, 2i तो होगा भाई, 1 plus I square, I square value minus 1 cut जाएगा और 2i बचेगा तो ये 2i हो गया। हम फिर से इसका वर्ग कर रहे हैं, है ना, तो ये 1 प्लस आई की पावर 4 हो जाएगा अब, और इधर कितना हो जाएगा 4i square, है ना, 4i square, यानी कि ये वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस का 4 हो जाएगा। अभी हमें पावर में 8 चाहिए तो इसका एक बार वर्ग और कर दो, 1 प्लस आई की पावर में 8 बराबर 4 की पावर 2, यानी कि ये हो गया 16, है ना, 16। और इसी तरह आप इसका मान भी निकालेंगे, यानी कि 1 माइनस आई की पावर में 8 है वो भी 16 ही आएगा, आप कर लीजिएगा सेम प्रोसेस में, है ना। तो ये 16 हो गया। आप देखो यहाँ पे अंडर रूट 2 की पावर 8 है, अंडर रूट 2 की पावर 8 दिया गया है, इसका मतलब हुआ 2 की पावर में अंडर रूट का मतलब क्या हुआ 2 की पावर में 1/2, और ये 2 गुणे 1 बटा सॉरी 2 गुणे ये कितना हो जाएगा, गुणे में 8 है ना, काट दो 4, 2 की पावर 4, 2 की पावर 4 का मतलब क्या हुआ 16, यानी कि कहने का मतलब ये है ये भी 16 आ गया बटे में 16 प्लस ये भी 16 बटे में 16 कर लो। ये ऊपर वाले की वैल्यू कितनी आ गई, यहाँ पर रखते हैं, यहाँ रख लेते हैं। ऊपर वाले 1 प्लस आई की वैल्यू कितनी, 1 प्लस आई की पावर 8 की वैल्यू कितनी आई भाई 16, 16 बटे 16 प्लस 16 बटे 16, कैंसिल करो, ये भी ये भी 1 कटे 1 है ना, 1 प्लस 1 कितना हो गया 2। कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी ऑप्शन करेक्ट होगा, है ना। क्वेश्चन नंबर 83 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 83 यानी कि 83 कह रहा है कि a is equal to 2b और modulus a minus b equal to pi by 3, तो कोण c की वैल्यू क्या होगी, है ना। यहाँ पे बहुत ही सिंपल सा फार्मूला इस्तेमाल करना है। देखिएगा क्या दिया गया हमें, a minus B दिया गया है ना, तो tan a minus b बराबर फार्मूला होता है a minus B बटा में a plus B, और ये होता है cot c by 2, है ना, cot c by 2। इस फार्मूले का यूज करेंगे। एक मिनट थोड़ा सा, हाँ इससे करते हैं लाल रंग से। चलिए a minus B तो tan pi by 3 है ना, tan pi by 3 का मतलब 60, tan 60 का वैल्यू कितना हो जाएगा अंडर रूट 3। A minus B की जगह हमने 60 रखा, tan 60 की वैल्यू अंडर रूट 3 बटा 2। अच्छा एक ही जगह पे हम क्या रख सकते हैं 2b, है ना, तो ये 2b minus का b, और ये कितना हो जाएगा, एक ही जगह पर 2b रख लिया और प्लस का b हो गया, और ये कितना हो गया cot c by 2, है ना, अंडर रूट 3 बराबर में 2b में 1b घटा तो 1b बचा, नीचे कितना 3b है ना, 3b, 3 इस b से b cut गया है ना, इस b से b गया कट। अब देखिएगा tan 60 की बात आ रही थी, यहाँ पे फॉर्मूले में थोड़ी सी हम लोग त्रुटि कर रहे हैं। यहाँ पे जो फॉर्मूला होता है ना a minus b by 2 होता है ना, तो a minus B की वैल्यू 60 बटा 3 यानी कि ये 2 बटा यानी कि 30 बचेगा, 1 बटा अंडर रूट 3 हो जाएगा ना, वही थोड़ा सा एंगल की दिक्कत आ रही ना, बिल्कुल। तो tan a minus b by 2 equal to होता है a minus B, यहाँ पे a minus B है, a minus b by a plus b और cot c by 2 है ना, 1 बटा अंडर रूट 3 हो गया। चलो कोई बात नहीं, आगे चलते हैं। 1 बटे में अंडर रूट 3 is equal to ये हो जाएगा बटे में हमारे इंटू में cot c by 2 है, cot c by 2 1 बटे 3 cot c by 2 है ना। अच्छा cot c by 2 is equal to 3 बटे अंडर रूट 3 ना, कैंसिल करेंगे तो 1 बटे अंडर रूट 3 आ जाएगा। cot c by 2 बराबर कितना हो जाएगा अंडर रूट 3 आएगा ना, कितना बचेगा अंडर रूट 3। और cot c by 2 under root 3 किसमें मान होता है cot का, तो c by 2 equal to आ जाएगा अंडर रूट जो 3 मान होता है किसका होता है 30 का होता है ना, cot 30 है ना, ये हो जाएगा 30 अंश। c बराबर कितना हो जाएगा ये 60 अंश है ना, 60 अंश। 60 कहाँ पे है ये पाई बाई 3। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा 83 में बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 84 देखेंगे क्वेश्चन।
83 83 दो बार आ गया, 84 भी है, अच्छी है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 84 है, कह रहा है कि the sides of a triangle are 15 centimetre, 20 centimetre and 25 centimetre respectively, then the radius of in circle, है ना। हमें अंतःवृत्त की त्रिज्या बतानी है। अंतःवृत्त की त्रिज्या सभी को पता है क्या होती है, r बराबर हम लोग क्या निकालते हैं, डेल्टा बाई एस, यानी कि हमें दो चीजों की जरूरत है, एक तो चाहिए डेल्टा और दूसरा क्या चाहिए, एस चाहिए, है ना। तो डेल्टा का मतलब क्या हुआ कि त्रिभुज, है ना, s into s minus a s minus b s minus c, वो निकाल लें और उसके बाद इसका s निकाल लें और उसके बाद दोनों रख दें, मामला आराम से हल हो जाएगा। चलिएगा तो पहले हम यहाँ पे निकालते हैं s। S बराबर क्या होता है, 2s बराबर तीनों भुजाओं का योग, है ना, 15 प्लस 25, 15 और 25 इसे दे दो 20, 20 15 5 20 और सॉरी 5 इसे देंगे तो 30 हो जाएगा, 30 10 40 हो जाएंगे, 40 20 60 हो जाएंगे, 60 हो गया। S बराबर कितना आ जाएगा, सेमी पेरीमीटर कितने हो जाएंगे, 30 आ जाएगा ना, यानी कि S निकल आया 30, S निकल आया 30 सेंटीमीटर। अब हमें निकालना है यहाँ पे अंडर रूट, यानी कि डेल्टा निकालने के लिए क्या करना होगा, डेल्टा बराबर होता है formula S into S minus A S minus B और S minus C। Under root S का वैल्यू कितना है 30 गुणे A, S में 15 घटाएंगे तो कितना बचेगा 15, S minus B कितना बचेगा 10, S minus C 5, है ना। चलिए अब करते हैं कितना आ जाएगा ये, और 15 है 30 है, हम क्या करें 10 पहले तो निकाल देते हैं इससे, ये हो गया 3 गुणे 10 और 15 को लिख देते हैं 3 गुणे 5, एक 10 है और एक हमारे पास 5 भी है। पेयर बन रहे हैं, एक पेयर से 3 निकल आएगा, एक पेयर से 5 निकल आएगा, 10 वाले पेयर से 10 निकल आएगा, यानी कि जो डेल्टा निकल के आ गया वो इतना आ चुका है ना। यानी कि आर बराबर क्या है, डेल्टा कितना निकल के आया 3 गुणे 5 गुणे 10 और उसके बाद और एस कितना है हमारे पास 30 है ना, तो 3 10 है ना, दोनों मिला के 30 कर गया। आर कितना आ गया, इनर सर्कल की जो रेडियस आ गई वो कितनी आ गई 5 सेंटीमीटर आ गई। कौन सा ऑप्शन सही होगा, सी सही होगा। 84 में सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 85 कह रहा है दो बलों का जो महत्तम परिणामी P है तथा न्यूनतम परिणामी Q है, यदि ये बल अल्फा कोण पर कार्यरत है तो परिणामी बल का परिमाप है, ये हमें बताना है। चलिएगा देखते हैं इस प्रश्न को और करते हैं। देखिएगा यहाँ प्रश्न में दिया गया था कि दो बलों का महत्तम परिणामी जो P है और न्यूनतम परिणामी Q है, यानी कि अगर हमारे पास दो बल दिए जाए, मान लीजिए कि हमारे पास एक बल ए है और एक बल क्या है, बी है, है ना। तो इन दोनों का जो महत्तम परिणामी होगा वो ए प्लस बी हो सकता है होगा, है ना, और मिनिमम जो होगा यानी न्यूनतम जो होगा वो ए माइनस बी होगा, ठीक है। यानी कि जो महत्तम परिणामी यानी कि हमने दो बल ले लिए हैं, एक बल हमारा ए है, एक बल हमारा बी है, दो बल हैं यहाँ पे, तो इसका जो मैक्सिमम परिणामी यानी कि महत्तम परिणामी है, मैक्सिमम रिजल्टेंट है, वो हमने क्या ले लिया, ए प्लस बी होता है, और जो न्यूनतम होता है वो ए माइनस बी होता है। इन दोनों को हल करके हमने यहाँ से क्या किया, दोनों को हल करेंगे इन दोनों समीकरणों को, यहाँ से हमें ए और बी की वैल्यू निकाल लेनी है। तो ए इक्वल टू कितना आ गया, p plus q by 2 आ जाएगा। इन दोनों को जोड़ दो एक बार, एक बार घटा दो तो b मिल जाएगा, b बराबर p minus q by 2 आ जाएगा। फिर हमें क्या करना है, परिणामी बल का परिमाण निकालना है। तो परिणामी का फॉर्मूला क्या होता है, रिजल्टेंट is equal to होता है under root a square plus b square plus 2ab cos alpha. दोनों के बीच का जो एंगल दिया गया है वो कितना दिया गया है, अल्फा दिया गया है, है ना। अगर हमारे पास दो हैं बल हैं ए और बी, उनके बीच का जो क्या परिणामी दिया गया है वो क्या दिया गया है, आर है, और एंगल जो बीच का दिया गया अल्फा दिया गया है। हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू रखेंगे, रख दिया, बी की वैल्यू रख दिया, दोनों जगह ए बी की वैल्यू रख दी, एंगल की जगह अल्फा पहले से है। देखो यहाँ पे ऊपर बन जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, नीचे बन रहा है ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर जब भी हमारे पास आएगा, क्या ए प्लस बी का whole square plus a minus b का होल स्क्वायर जब भी आएगा तो किसके बराबर होता है, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, 2 इंटू ये होता है a square plus b square, 2 into a square plus b square मतलब कि 2 इंटू पी स्क्वायर बाई कितना हो जाएगा, ये 4 हो जाएगा, प्लस क्यू स्क्वायर बाई 4, दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो कैंसिल हो जाएगा, कितना बचेगा इस वाले इन दोनों टर्म्स को हल करने पे कितना आएगा, पी स्क्वायर बाई 2। देखो 2 कैंसिल हो चुका, अगर मान लीजिए कि मैं यहाँ पे रखना चाहूँ पी का वैल्यू कितना, पी स्क्वायर बाई 4 आया है, पी स्क्वायर बाई 4 प्लस इसकी वैल्यू आई है क्यू स्क्वायर बाई 4, 2 का मल्टीप्लाई करो अंदर तो इसका आएगा p square by 2 plus q square by 2, है ना। यानी कि इन दोनों को हल करने पे कितना आएगा, p square by 2 plus q square by 2 plus यहाँ पे देखो a plus b a minus b, a square minus b square, p square minus q square बटे 4 आएगा, दो से कैंसिल हो जाएगा, यानी कि p square minus q square बटे 2 आएगा। तो 1/2 हमने कॉमन ले लिया, 1/2 into p square minus q square cos alpha. अब एक काम कर रहे हैं, पी पी वाले पी स्क्वायर पी स्क्वायर वाले टर्म एक जगह रख ले रहे हैं, क्यू स्क्वायर क्यू स्क्वायर वाले टर्म एक जगह रख ले रहे हैं, रखते हैं यहाँ पे, रख भी लिया हमने, p square by 2 common लिया तो यहाँ पे 1 बचा और यहाँ पे बचेगा कॉस अल्फा, है ना, कॉस अल्फा, और यहाँ पे क्यू स्क्वायर वाले में कॉमन लिया तो इसको 1/2 q square by 2 common लिया तो यहाँ 1 बचा और यहाँ पे माइनस का कॉस अल्फा बच गया। चलिएगा, ये हो जाएगा अंडर रूट, है ना, ये कितना हो जाएगा पी स्क्वायर बाई 2। और देखो कॉस अल्फा को हाफ एंगल में तोड़ेंगे क्योंकि ऑप्शन सारे हाफ एंगल में दिए गए हैं ना, मतलब हाफ एंगल में ही चांस है क्योंकि यहाँ मिलना होता तो मैच कर जाता लेकिन नहीं मिलना, इसका मतलब हाफ एंगल में चेंज करना पड़ेगा। कॉस अल्फा को अगर हाफ एंगल में रखेंगे 2 cos square theta minus 1, तो 1 से 1 कट जाएगा, है ना। तो यहाँ पे बचेगा क्या हमारे पास, पी स्क्वायर बाई 2 इंटू, है ना, माइनस 1 यानी कि 2 cos square alpha by 2, 2 cos square alpha by 2, बीच में प्लस है, प्लस रहने दो, q square by 2, q square by 2 into ये बन जाएगा 2 sine square alpha by 2 बचेगा ना, 1 कट जाएगा, यहाँ साइन में रखना होगा अल्फा बाई 2। इस 2 से ये 2 काट दीजिए, इस 2 से ये 2 काट दीजिए, बचा क्या हमारे पास, रूट के अंदर बचा है p square cos square alpha by 2 plus q square sine square alpha by 2। कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है, ऑप्शन सी क्या हो रहा है, मैच हो रहा है, ऑप्शन सी। बहुत ही आसान था, कुछ भी इससे आसान नहीं हो सकता कुछ भी इसमें, है ना। चलेगा, थोड़ा टाइम कम लगे इसलिए मैंने इसे पहले से कैलकुलेट कर लिया था। चलेगा, इसके बाद देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 86, 86। क्वेश्चन नंबर 86 कह रहा है कि दिए गए बल क्षेत्र F बराबर इतने से एक वस्तु रेखा दी गई है, है ना, पर विस्थापित हो जाती है ना, इस बिंदु से इस बिंदु पर विस्थापित हो जाती है, A से B में चली जाती है, है ना। F यहाँ पे गिवन है, यानी कि जो बल क्षेत्र है एक F is equal to दिया गया है यहाँ पे 4i minus का 3j plus का 2k। अच्छा, ये बिंदु A से B, ये मान लेते हैं बिंदु A से B में विस्थापित हो जाती है, A से B, है ना, तो हमें निकालना है AB, है ना। पहले क्या निकालें, अब निकालें AB, vector AB। AB कितना आ जाएगा, AB जो आ जाएगा यानी कि विस्थापन यानी कि डिस्प्लेसमेंट निकालते हैं, कितना आ जाएगा AB, B minus A, है ना, B minus A हो जाएगा। अब क्या करें यहाँ पे हम AB निकालनी है ना, डिस्प्लेसमेंट निकालनी है ना, वेक्टर AB चलेगा, वो डायरेक्ट निकल जाएगा। 3 माइनस 2 कितना आ जाएगा, एक आई बचेगा, और इसके बाद है 3 माइनस 2, फिर क्या हो गया 2 माइनस का 1 है तो 2 प्लस 1 हो जाएगा यानी कि 3 हो जाएगा, 3j हो जाएगा ये, है ना, 3j, और 4 प्लस 1 यानी कि 5k हो जाएगा। अब हमें ये भी मिल गया, दोनों चीजें मिल गई। देखिए तो यहाँ पे ये हो गया 3 माइनस 2, आई आया 1 बचा यानी कि 2 माइनस माइनस 1 तो 3 बचेगा, और माइनस का 1 माइनस 4, ये हमारे पास हमारा माइनस का आ जाएगा, है ना, कितना हो जाएगा माइनस का 5j। अब हमें निकालना क्या है, यानी कि विस्थापन मिल चुका है, ये d मिल चुका है, d कितना आ गया, वेक्टर d जो आ गया i plus 3j minus 5k। हमें निकालना वर्क, वर्क बराबर क्या होता है F into D, है ना, vector F into vector D। दोनों क्या करना है, डॉट प्रोडक्ट निकाल देना है। ये कितना हो जाएगा i minus का 3j plus का 2k into dot इसके साथ निकालना है i plus 3j minus का 5। चलेगा, i का i के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, बस i वाले टर्म्स आएंगे, बाकी सारे जीरो हो जाएंगे। 4 आएगा, j का j के साथ माइनस का 3 3 का 9 हो जाएगा, माइनस का 9 हो जाएगा और माइनस का 10 हो जाएगा, है ना।
ठीक है, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 4 माइनस का 19, कितना आ जाएगा, माइनस का 15 आ जाएगा, है ना। और कार्य कभी निगेटिव हो नहीं सकता, यानी कितना आ जाएगा, 15 आ जाएगा, 15 आ जाएगा, 15 यूनिट्स हो जाएंगी। कौन सा ऑप्शन सही होगा यहाँ पे हमारा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 87 देखेंगे, कह रहा है तीन सदिश इस प्रकार है, ए बी सी इस प्रकार है कि इतना इतना इतना, है ना। वेक्टर ए का मॉडुलस 1 दिया गया है, मॉडुलस बी बराबर 4 दिया गया है, मॉडुलस सी बराबर 2 दिया गया है। और हमें एक बात यहाँ पे ये दी गई है कि A plus B, vector A plus vector B plus vector C जो है वो 0 दिया गया है, है ना, 0 दिया गया है, ये 0 दिया गया है। चलेगा, हमें काम करना है, दोनों तरफ क्या करना है, स्क्वायर कर देना है। दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो taking square both side, दोनों तरफ वर्ग करने पर ये कितना हो जाएगा, मॉडुलस ए का स्क्वायर प्लस मॉडुलस बी का स्क्वायर प्लस मॉडुलस सी का square plus 2 vector A dot vector B plus 2 vector B dot vector C plus 2 vector C dot vector A, इधर हो जाएगा चुपचाप 0 रहेगा, है ना। इसका वैल्यू दिया गया है, ए का वैल्यू 1, 1 का स्क्वायर यानी कि 1 ही रहेगा, प्लस इसका वैल्यू 4 दिया गया है, 4 का स्क्वायर यानी कि 16, प्लस इसका वैल्यू 2 दिया गया है यानी कि 4, प्लस 2 ले लो कॉमन पूरे से, तो ये ए डॉट बी है ना, और प्लस बी डॉट सी है ना, plus C dot A, C dot A is equal to 0। ये कितना हो जाएगा भाई, 16 4 20 है ना, 20 और 21 हो जाएगा, ये 21 हो जाएगा। अच्छा अब उधर भेज देंगे, है ना, ये हो जाएगा 2 into A dot B plus B dot C plus C dot A is equal to हो जाएगा माइनस का 21, A dot B plus B dot C plus C dot A is equal to आ जाएगा माइनस का 21/2, माइनस 21/2। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन डी क्या होगा यहाँ पे, करेक्ट होगा। इसके बाद देखेंगे 89, 88 है ना, 87 के बाद 88। देखो 88 जो है बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, करते हैं इसे पहले। 88 में यहाँ पे दिया गया है, लिमिट दी गई है, कोई बात नहीं, limit y tends to a, और ये दिया गया है sine y minus a by 2 बटा, है ना, इसे बटे में ये वही रहना, कोई दिक्कत नहीं। चलो इंटू दिया गया है tan pi y by 2a, है ना, ये दिया गया है। अब देखो यहाँ पे अगर हम y की जगह a रखें तो ये जीरो आ जाएगा, है ना, पूरी लिमिट जीरो हो जाएगी। देखते हैं यहाँ पे करके देखा जाए, एक काम ये करेंगे, यहाँ पे हम लोगों को काम करना है, डिवाइड कर लेते हैं tan से बाई बाई क्या करें, हम मल्टीप्लाई कर लें और डिवाइड कर लें। अभी इसे हम सिर्फ अलग कर रहे हैं ना, एक ये रहने दो, इनटू दिया गया, लिमिट को अलग तोड़ लेते हैं, into limit y tends to a और ये दिया गया है tan पाई वाई बटा में 2a, है ना, ये दिया गया है। हम दोनों को लिमिट, दोनों फंक्शन को अलग, उसे हम इस तरह से ना अलग करके इस तरह से देखते हैं। और यहाँ पे पहले अप्लाई करके देख लेते हैं, y tends to a, y की जगह पे a रखेंगे तो ये हो जाएगा 0, ऊपर तो 0 बन जाएगा, नीचे देखते हैं ये y से y cut जाएगा पाई बाई 2, और कॉट जो 90 का मान होता है वो 0 होता है, 0 से भाग देंगे अनडिफाइंड आ जाएगा, है ना, अनडिफाइंड आ जाएगा। अनडिफाइंड आने का मतलब क्या है कि मतलब कि ये अनडिफाइंड फॉर्म बन रही है। हमें क्या करना है, फिर से इसके बारे में कुछ और सोचना है। अब देखिए जब अनडिफाइंड फॉर्म बनती है तो हम यहाँ पे एल हॉस्पिटल रूल लगा सकते हैं, है ना, लगाते हैं यहाँ पे L hospital rule. L hospital rule लगाएंगे तो क्या होगा, ये हो जाएगा limit y tends to a, है ना, साइन है तो ये क्या हो जाएगा कॉस में y minus का a by 2, है ना, साइन का डिफरेंशिएशन नॉर्मल कॉस हो जाएगा। फिर कितना हो जाएगा इसका, फिर से हो जाएगा तो y by 2 का कितना आ जाएगा 1/2 आ जाएगा। नीचे वाले का क्या हो जाएगा, कॉट वाले का, कॉट का हो जाएगा माइनस का cosec square pi y by 2a, और इसका पाई वाई बाई 2a का होगा फंक्शन ऑफ फंक्शन का, तो फिर से हो जाएगा ये कितना आ जाएगा पाई बटा में 2a, है ना। चलेगा, अब अप्लाई करके देख लेंगे एक बार लिमिट को, है ना, एक बार लिमिट अप्लाई करके देख लेंगे तो इससे तो ये काट देंगे, चुपचाप कट जाएगा, हमारे पास बचेगा क्या, एक बार रख लेते हैं पहले limit y tends to a। देखिएगा ये माइनस का a by पाई आ गया इनटू, है ना। अब क्या करो, एक बार ये लिख लेते हैं, फिर इसके बाद लिमिट अप्लाई करके देख लेते हैं, पाई माइनस ए बाई 2 और डिवाइडेड बाई यहाँ पे दिया गया है cosec square pi y by 2a। अब लिमिट अप्लाई करो, लिमिट अप्लाई कर देते हैं, माइनस का ए बाई पाई, पाई ये हो गया इनटू, देखो यहाँ पे कॉस ए रखेंगे तो ए माइनस ए जीरो बनेगा, कॉस जीरो की value 1 divided by cos square, यहाँ पे देखो ए रखेंगे ऐसे कट जाएगा पाई बाई 2 कॉस 90, कॉसेक स्क्वायर 90 की वैल्यू भी क्या होती है 1 होती है, यानी कि ये क्या आ गया माइनस का ए बाई पाई। कौन सा ऑप्शन सही होगा, डी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। चलेगा आगे चलते हैं 89 89 क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है, बिंदास क्वेश्चन है, बेहतरीन क्वेश्चन कह सकते हैं इसे। कह रहा है एक कण, a particle is projected in vertically upward direction, है ना, ऊपर की ओर फेंका जाता है एक पार्टिकल। कह रहा if after t1 t2 seconds its height is h, then h is equal to h किसके इक्वल होगा। देखिएगा यहाँ पे और कोई भी हमारे पास एक कण है, कोई पिंड है, ऊपर की ओर फेंका जा रहा है, है ना, कितना वेग होगा इसका, जो भी वेग होगा, मान लो हम यहाँ पे यू वेग से फेंका जाएगा, कोई भी इसका अपना प्रारंभिक वेग होगा, है ना। कह रहा है कि h height तक वो जा रहा है ना, कितनी हाइट को कवर कर रहा है वो, h height cover किया है। तो कह रहा है T1 T2 बराबर एक, बाद में h क्या होगा, एक ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंक, अच्छा ऊर्ध्वाधर ही फेंका जा रहा है ना, चलेगा। H is equal to कितना होता है, ut plus half, है ना, ऊपर की ओर फेंका जा रहा है चूंकि तो माइनस हो जाएगा, है ना, माइनस का gt square. अच्छा ये है, हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे, है ना, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे, बटा एक बटा एक, है ना। पहले 2 इधर एलसीएम ले लो, इधर एलसीएम लेंगे 2, तो ये आ जाएगा h by 1 is equal to आ जाएगा 2ut minus का gt square by में कितना 2, है ना। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे, बाकी सारे टर्म्स इधर ले आएंगे, तो ये हो जाएगा, कर लेते हैं क्रॉस मल्टीप्लीकेशन एक, है ना, ये हो जाएगा 2h is equal to 2ut minus का gt square, सारे टर्म्स इधर ले आओ, gt square minus का 2ut minus का 2h is equal to 0। हम ये मान के चल रहे हैं कि जो हमारे पास t है उसके दो रूट है ना, दो रूट्स, एक क्या है t1 एक t2 है, है ना। तो हमें क्या निकालना है, पहले हम निकालते हैं यहाँ पे दोनों का गुणनफल, यानी कि t1 into T2 निकालना। T1 into T2 कितना हो जाएगा, c by ए, है ना, कितना हो जाएगा c by a, c by a। C कितना है यहाँ पे मैं 2h, अरे हम सारे को उधर ले गए तो 2h तो अपनी जगह पे ही है ना भाई, वो माइनस का कैसे हो, ये हो जाएगा 2h by g, 2h by g हो जाएगा, है ना। अरे होता नहीं है a x square plus b x plus c equal to 0 के दो मूल होते हैं, अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है minus b by a, alpha into beta बराबर क्या होता है सी बाई ए। तो हमने यहाँ पे सी बाई ए अप्लाई किया है, तो यहाँ से एच निकाल लीजिए, एच कितना निकल के आ जाएगा 2h is equal to निकल के आ जाएगा g into T1 T2, और h is equal to कितना निकल के आ जाएगा, वो आ जाएगा 1/2 g into T1 T2, है ना। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, 89 में पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए 90 क्वेश्चन 90 नंबर में दिया गया है हमसे कि कह रहा है इतना और इतना और इतना की नियता का समीकरण क्या होगा। तो पहले क्या करें देखते हैं इसे। ये दिया गया है y square प्लस का 4y, plus का 4y एक जगह रख लेते हैं, प्लस का 4y, और अभी इसका कुछ क्लियर नहीं है क्या करना है, हम बाकी को सारे को इधर भेज देंगे, है ना। माइनस के 4x और माइनस के 2 को हमने इधर भेज दिया। अब देखो इसका स्क्वायर बनाना है तो क्या करें, प्लस के 4 इधर जोड़ दें, प्लस के 4 इधर जोड़ दें, दोनों तरफ हमें प्लस के 4 ऐड करने पड़े, है ना। ऐड कर लिया तो ये कितना बन गया भाई, y plus 2 का होल स्क्वायर, y पूर्ण वर्ग बना रहे हैं, कहने का मतलब ये है। ये हो जाएगा माइनस का 4x plus का 2, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिएगा ये प्लस का 2 या माइनस का 2 था और कैंसिल आउट हुआ तो ठीक है, है ना, प्लस का 2 बन जाएगा। अच्छा अब एक काम करेंगे, यहाँ पे हम कॉमन ले लेते हैं माइनस का 4, माइनस का 4 कॉमन लेंगे तो कितना हो जाएगा x, है ना, x minus का 1/2, है ना, और इधर कितना है ये y plus 2 का होल स्क्वायर, y plus 2 का होल स्क्वायर हो गया। अब लेट कर लेते हैं, इसे मान लेते हैं, इसको बड़ा सा y मान लो, बड़ा वाला y है ना, एक, है ना, इसे बड़ा वाला y मान लो, ये हमारा हो गया बड़ा वाला y और ये हो गया बड़ा वाला x, है ना। ये कितना हो जाएगा y square बराबर आ जाएगा माइनस का 4x, बड़ा वाला x, है ना, 4x। अब देखिए ये जो होता है हमारा, इसकी हमें नहीं था, y square बराबर 4x ये वाला होता है, माइनस वाला ये होता है ना, ये होता है, है ना। इसकी जो नियता क्या होती है, x बराबर a, है ना, x बराबर a। तो a यहाँ पे कितना है, a देखो इसके कंपेयर करो, है ना, 4a बराबर कितना हो जाएगा, माइनस का 4 दिया गया है, माइनस का 4 दिया गया है, यानी कि a is equal to कितना हो जाएगा, माइनस का 1 हो जाएगा, माइनस का 1। और ये है कहाँ पे हमारे पास, a जो है, a कहाँ पे है, माइनस का 1 नहीं आएगा क्योंकि ये माइनस माइनस क्यों लेंगे, तो भाई हमने उसी फॉर्मेट में ही ले रखा है ना कि 4 आएगा, एक तो सेम फॉर्मेट है तो हाँ ठीक है, तो ये 1 नहीं आएगा। चलिए अब देखो ये a यानी कि x वाला टर्म्स कितना है, ये वाला, ये कितना है भाई, अब हमें ये a मिल चुका कितना 1, और यहाँ पे कितना है ये x is equal to a, है ना। तो a का पहले क्या करें, वैल्यू निकाल लेते हैं, x minus का 1, x minus का 1, हाँ a is equal to कितना आ गया, 1 आ गया। देखिएगा यहाँ पे x equal to हो गया 1, है ना, कितना हो गया 1। अच्छा बड़ा वाला x है ये, बड़ा वाला x है ना, बड़ा वाला x equal to 1, और छोटा वाला x में कन्वर्ट करो इसे, तो x minus का 1/2 इक्वल टू 1, कैलकुलेट करेंगे इसे, x equal to आ जाएगा 1 प्लस 1/2 बराबर में 3/2, यानी कि जो इसकी नियता आ गई x बराबर 3/2। कौन सा ऑप्शन सही होगा 90 में, डी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। चलेगा इसके बाद 91 के पास, 91 क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है दो ये क्वेश्चंस दी गई हैं, इतनी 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 का एक अद्वितीय हल होगा यदि a plus B बराबर है, a plus B बराबर है, है ना, अब देखिएगा यहाँ पे एक बात हमें याद रखनी है कि अगर जब भी हमसे ये कहेगा कि ये यूनिक सॉल्यूशन है तो a plus, जब भी प्रश्न ये कहेगा कि एक अद्वितीय हल होगा यदि a comma b बराबर है, है ना, देखिएगा यहाँ पे इसकी जो डिटर्मिनेंट की वैल्यू होगी वो जीरो होना चाहिए, है ना। डिटर्मिनेंट क्या होगा, वो not equal to zero होना चाहिए, not equal to zero, zero के बराबर नहीं होनी चाहिए अगर इसका एक अद्वितीय हल है। अगर जीरो के बराबर होगा तो अद्वितीय हल नहीं है। देखिएगा यहाँ पे हमने क्या किया, इसके कोफिशिएंट से क्या क्या डिटर्मिनेंट बनाया, 1, फिर y नहीं है वहां पे तो जीरो हो जाएगा, फिर ये 1 हो जाएगा, फिर यहाँ पे a का कोफिशिएंट a, y का 1, z नहीं वहां पे तो वो जीरो हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखो x का कोफिशिएंट, y का कोफिशिएंट और z का कोफिशिएंट रख दिया, not equal to 0। Calculate किया तो यहाँ से रिलेशन निकल के आया a plus b not equal to 3, है ना, मतलब कि a plus B बराबर 3 नहीं होना चाहिए, बाकी सब चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। देखो यहाँ पे a plus B, a ये है, b ये है, क्योंकि ये a और b के फॉर्मेट में रखा गया है ना, तो 1 और 3, 1 और 2 3 हो जाएंगे, ये वाला ऑप्शन नहीं हो सकता। 2 और 1 3 हो जाएंगे, नहीं हो सकता। 1 और 1 2 2 2 हो जाएंगे, ये चल जाएगा। आगे देख लेते हैं क्या ये भी -1 प्लस का 4, ये भी 3 हो रहा है, ये भी नहीं हो सकता। कौन सा ऑप्शन सही होगा, सी ऑप्शन करेक्ट होगा, क्योंकि वो कह रहा है कि a plus b not equal to 3, है ना, तो सी वाला ऑप्शन चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 92 देखिएगा, 92 कह रहा है कि cos a बराबर sin b, है ना, ऐसा करके बोला इसने। देखते हैं यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। cos a, है ना, cos a is equal to उसने दिया है sin b बटा में 2 sin c। Cos a का फॉर्मूला क्या होता है, रखते हैं यहाँ पे b square sides में होता है, b square plus c square minus a square, जो एंगल होगा वो वाली साइड माइनस में जाती है, divided by 2bc equal to sine b को हम बी के लिख सकते हैं साइन रूल से, है ना, जय नियम से, और ये हो जाएगा सी के, है ना, इससे ये कैंसिल हो जाएगा और 2 से 2 कैंसिल होगा, सी से सी कैंसिल होगा, ये आ जाएगा b square plus c square minus a square बराबर में कितना, बी स्क्वायर। ये बी स्क्वायर बी स्क्वायर दोनों प्लस के हैं, हट जाएंगे। सी स्क्वायर माइनस का ए स्क्वायर बराबर 0, सी स्क्वायर बराबर a square, taking square root both side, c is equal to a। दो भुजाएं बराबर आ गई हैं। किसी त्रिभुज में जब दो भुजाएं बराबर होती हैं तो ऐसा त्रिभुज जो होता है आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है, यानी कि समद्विबाहु त्रिभुज होता है ना। 93 जाएंगे, क्वेश्चन नंबर 93। क्वेश्चन नंबर 93 में कह रहा है कि दीर्घवृत्त और 3x² plus 4y equal to 12 की स्पर्श रेखाओं का समीकरण जो y plus 2x बराबर 4 के समांतर है, है ना, इसके समांतर है। देखिएगा यहाँ पे y is equal to दिया गया है, इसका लिख लो माइनस का 2x plus 4, है ना, यहाँ से प्रवणता निकल के आ जाएगी m is equal to कितना, माइनस का 2, है ना, m equal to कितना आ जाएगा, माइनस का 2। अब जो दीर्घवृत्त दिया गया है उस दीर्घवृत्त को भी समझते हैं। ये दिया गया है 3x² plus का 4y² बराबर में 12, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर बटा 4, 12 से डिवाइड करेंगे 3 से घटेगा 4 आएगा, प्लस वाई स्क्वायर बाई 12 को डिवाइड करेंगे 3 बचेगा बराबर में 1। ये अपनी स्टैंडर्ड फॉर्म में आ चुकी है। और यहाँ पे जो ए स्क्वायर की वैल्यू है वो 4 हो जाएगी और बी स्क्वायर की जो वैल्यू है वो 3 हो जाएगी, है ना। सारी मिल चुकी हैं। अब हमें पता है कि इस दीर्घवृत्त की स्पर्श रेखा का जो समीकरण होता है वो होता है y is equal to, है ना, y is equal to mx plus minus under root a square m square plus का b square, है ना। अगर यही हमारे पास अतिपरवलय यानी कि हाइपरबोला होता तो y is equal to mx plus minus under root a square plus b square minus का b square हो जाता। चलेगा, सारी वैल्यू यहाँ पे पुट करते हैं। ये हो जाएगा m का वैल्यू कितना है माइनस का 2, माइनस का 2x plus minus under root a square का वैल्यू है आपके सामने 4 और m square, m कितना 2, तो ये भी हो जाएगा 4 चौक 16 प्लस बी स्क्वायर का वैल्यू है 3, है ना। तो ये हो जाएगा y plus का 2x इधर आ जाएगा, is equal to हो जाएगा plus minus under root 16 plus 3 19, है ना। Y बराबर 2 y plus 2x equal to plus minus 19, है ना। यानी कि ऑप्शन कौन सा सही होगा, डी। 93 में ऑप्शन सही हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 94 देखेंगे। 94 हमसे कह रहा है कि ए वेक्टर ए वेक्टर बी स्थिति इस प्रकार है कि इतने इतने एक दूसरे पर लंबवत हैं, तो ए और बी का बीच का कोण ज्ञात कीजिए, है ना। इन दोनों के बीच का एंगल निकालना है। चलेगा, ए और बी वो कह रहा है कि यूनिट वेक्टर है यानी कि इकाई सदिश है। इकाई सदिश का मतलब क्या हुआ, मॉडुलस ए जो होगा वो क्या होगा 1 हो जाएगा और मॉडुलस बी जो है वो क्या होगा 1 हो जाएगा। मॉडुलस ए मॉडुलस बी 1 हो जाएंगे। और अगर ये दोनों परपेंडिकुलर हैं तो इनका जो डॉट प्रोडक्ट होगा वो 0 के इक्वल हो जाएगा। देखते हैं इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट करके, और वेक्टर ए प्लस 2b है ना, vector 2 vector b into 5। जब भी कोई दो वेक्टर परपेंडिकुलर होंगे यानी कि एक दूसरे के लंबवत होंगे तो उनका जो डॉट प्रोडक्ट होगा वो हमेशा क्या होगा, 0 होगा, है ना। इन दोनों का यानी कि अदिश गुणन क्या होगा, 0 होगा। चलेगा, ए का ए के साथ मल्टीप्लाई होगा, ये हो जाएगा वेक्टर ए, है ना, इंटू वेक्टर ए, है ना। ये बन जाएगा हमारे पास मॉडुलस बन जाएगा। ये 5 को चुपचाप रहने दीजिएगा, 5 मॉडुलस का वेक्टर ए का स्क्वायर बन जाएगा। फिर ए का मल्टीप्लाई इसके साथ होगा, माइनस का 4 vector A dot vector B, है ना, प्लस बी का 2b का मल्टीप्लाई करेंगे तो 5 दूनी 10 ए बी हो जाएगा, ए डॉट बी, है ना। बी डॉट ए लिखो या ए बी लिखो कोई बात नहीं, कोई टेंशन नहीं लेना। माइनस 4 दूनी 8 और मॉडुलस बी का स्क्वायर is equal to दिया गया है 0, है ना। निकालना क्या है हमें, ए और बी के बीच का कोण निकालना, कोई बात नहीं। ये हो जाएगा 5, इसकी वैल्यू 1 हो जाएगी, माइनस के देखो ये 10 ए बी है और ये 4 ए बी है, प्लस के बचेंगे हमारे पास 6 A B, 6 vector A dot vector B, और ये हो जाएगा माइनस का 8 is equal to 0। देखो 8 घटाएंगे 3 बचेगा, 3 उधर जाएगा और ये आ जाएगा A dot B is equal to, है ना। इधर कितना बचा भाई, इधर 3 बचा, इधर 6 हो गया, 3 1 3, 3 दूनी 6। ए डॉट बी के लिए अप्लाई कर दो, वेक्टर ए वेक्टर बी है ना, ए बी कॉस थीटा होता है ना, A B cos theta is equal to ये 1/2, इसकी value 1 into 1 into cos theta बराबर 1/2। अब ये हो जाएगा कॉस थीटा बराबर 1/2, किसमें 60 का मान होता है 1/2 है ना, 60 डिग्री, यानी कि थीटा इक्वल टू कितना पाई बाई 3, कितना आएगा पाई बाई 3 आ जाएगा, ठीक है, ओके। 95, क्वेश्चन नंबर 95 को कन्वर्ट करना है भाई किसमें, साइन में पूरे को कन्वर्ट करना है, करेंगे और जरूर करेंगे, है ना। देखते हैं, ये दिया गया साइन इनवर्स, साइन में ही सारे ऑप्शन है तो साइन में ही रहने देना, कॉस को भी साइन में चेंज कर लेंगे, है ना। साइन इनवर्स और साइन इनवर्स ये हो जाएगा 3/5 माइनस का ये हो जाएगा कॉस इनवर्स में रखा हुआ है, हम इसे साइन में चेंज कर रहे हैं, बस साइन में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, under root 1 minus x square कर देंगे, है ना। एक मिनट, ये हो जाएगा साइन इनवर्स रूट 1 माइनस इसका स्क्वायर हो जाएगा 144/169, है ना। ये हो जाएगा साइन इनवर्स, रूट भी लगता है, रूट है ना, रूट 1 माइनस एक्स स्क्वायर। बाकी आप ट्राइंगल बना के भी चेंज कर सकते हैं। साइन इनवर्स हो जाएगा 3/5 माइनस का हो जाएगा साइन इनवर्स 169 में 144 को घटाएंगे 25 बचेगा, 5/13 आ जाएगा, है ना, 5/13 आ जाएगा। अच्छा, अब इसको साइन में ही कन्वर्ट करिए। साइन इनवर्स कितना होता है, x root 1 minus x square, x root 1 minus x square, यानी कि 3/5 into 1 minus x square, root के अंदर 1 माइनस एक्स स्क्वायर, 1 माइनस का ये हो जाएगा 25 बटे में 13, है ना, एक्स स्क्वायर बीच में माइनस है तो माइनस लगा दो, y under root 1 minus y, एक क्या करना, अब ये 5/13 को यहाँ पे ले लो, under root 1 minus x square, 1 minus y square, x root 1 minus y square minus y root x minus y root 1 minus x square, x square की वैल्यू कितनी है 3 3 9/25, है ना। ये कितना हो जाएगा साइन इनवर्स 3/5 गुणे ये कितना हो जाएगा 169 है ना, ये 169 हो जाएगा, स्क्वायर भी तो होगा 69, 169 में 25 घटाएंगे 44 बचेगा, ये आ जाएगा 12/13, 12/13 माइनस का 5/13 इंटू 25 में 9 16, यानी कि 4/5। अब देखो यहाँ पे ये हो जाएगा 12 3 36 माइनस 20, 36/65 और ये 20/65, यानी कि 36 माइनस 20 कर लीजिए, कितना बचेगा भाई, ये बचेगा 16 और नीचे कितना हो जाएगा 65, यानी कि आ जाएगा साइन इनवर्स 16/65। कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 96 देखिएगा, एक अच्छा क्वेश्चन है, इसमें हमसे पूछा गया है, डायरेक्टली पूछ लिया गया है ना, कोई दिक्कत ही नहीं। यहाँ पे पूछा गया है कि tan Tan hyperbolic inverse x का फॉर्मूला क्या होता है? देखो tan hyperbolic inverse x का जो फॉर्मूला होता है वो होता है 1/2 1/2 log 1 plus x बटा 1 माइनस एक्स, है ना। कौन सा ऑप्शन सही होगा? सी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 97 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 97 को तो एकदम धुआं कर दीजिए आप, है ना। सिर्फ आपको क्या करना है, यहाँ पे थीटा इक्वल टू 0 रख दो, बाकी आप वैसे भी कर सकते हो ऑप्शन चेंज करके। हम यहाँ पे थीटा इक्वल टू 0 डिग्री रखना है, रख दीजिए भाई, यहाँ रखेंगे 0 डिग्री, ये लो, ये थीटा हो गया 0 डिग्री ना, पूरा 0 कर दिया, है ना, ये क्या कर दिया, 0 कर दिया, है ना, ये से 0 कर दो, पूरा हमने क्या किया, 0 कर दिया। तो cos 0 की वैल्यू क्या होती है, 1, ये 2 हो जाएगा, 2 2 4 हो जाएगा, 4 का वर्गमूल निकलेगा फिर से 2 हो जाएगा, 2 मिला के 4 बनेगा, और 4 का फिर से वर्गमूल निकालोगे फिर 2 हो जाएगा, फिर इसके साथ आएगा 2 प्लस 2 यानी कि 2 आना चाहिए, यानी कि ऐसा ऑप्शन जिसमें 2 आ जाए वही सही है। तो 0 रखोगे तो ये पूरा 0 हो जाएगा, ये हो नहीं सकता, ये भी नहीं हो सकता, और यहाँ पे 2 आएगा नहीं, तो कौन सा ऑप्शन बचा, ये, है ना। चेक कर लो, 2 इंटू cos 0 हो जाएगा 2 इंटू 1, है ना, 2 आएगा जिससे वही ऑप्शन सही है, यानी कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 98 देखिए, बेहतरीन क्वेश्चन है। 98 कह रहा है 0 to pi by 2 sin x cos x cos square x plus cos 3x plus 2 dx, ये हमें निकालना है, है ना, निकालेंगे। एक काम करेंगे, यहाँ पे हम लोग cos x को क्या मान लेते हैं, t, है ना, cos x। देखिएगा यहाँ पे ये क्वेश्चन था थोड़ा बड़ा था जिसे मैंने पहले लगा दिया। देखिएगा यहाँ पे sin x cos x dx दिया गया है, 0 से पाई बाई 2 लिमिट दी गई, cos square x plus 3 cos x plus 2 dx दिया गया है। हमें क्या करना है, किसी ऐसे टर्म को लेट कर लें जहां पे थोड़ा सा आसान हो जाए। हमने cos x को t late कर लिया, मान लिया, है ना, तो cos x का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, माइनस का sin x dx equal to dt। Pen change कर लेते हैं, थोड़ा जरूरत पड़ेगी, है ना। देखिएगा तो ये हो जाएगा sin x dt, यानी कि sin x dx बराबर माइनस का dt हो जाएगा। तो यहाँ पे जो sin x dx था उसकी जगह हमने माइनस का dt रख दिया और यहाँ पे cos x की जगह t हो गया, तो ये मिला के कितना हो गया, माइनस का हो गया t dt divided by ये t square हो गया, ये 3t हो गया, प्लस 2 हो गया। फिर हमने क्या किया, इसे तोड़ दिया, इसके फैक्टर के लिए t plus 2 t plus 1 इसके फैक्टर आ जाएंगे। फिर क्या किया हमने, पार्शियल फ्रैक्शन की मदद से इसे हमने तोड़ लिया, तो ये टर्म्स को तोड़ रहे हैं पार्शियल फ्रैक्शन की मदद से। तो minus t by t plus 2, है ना, ये 2 लिखा हुआ है, t plus 2 और इंटू टी प्लस 1 बराबर कितना, a by partial fraction में तोड़ रहे हैं t plus 2 plus b by t plus 1। अब देखो हमें a की वैल्यू फाइंड करनी है ना, a की वैल्यू तो a के नीचे हर क्या दिया गया है, t plus 2, तो t plus 2 is equal to कितना हो जाएगा, t plus 2 is equal to 0, यानी कि t बराबर कितना आ गया, माइनस का 2। तो t बराबर माइनस का 2 इसमें रख देंगे, इस वाले टर्म को छोड़ के ना, जो इसके नीचे है इसको छोड़ के, तो देखो माइनस का 2 यानी कि प्लस का 2 हो जाएगा, 2 बटे और कितना हो जाएगा माइनस 2 प्लस 1, यानी कि 2 बटे प्लस का 2 बटे माइनस का 1, यानी कि a की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का 2। अब हमें b निकालना है, तो b के लिए क्या करेंगे, उसके हर को 0 लेंगे, तो यानी कि t बराबर कितना हो जाएगा माइनस का 1, t बराबर माइनस का 1 रख देंगे, इस वाले टर्म को छोड़ के इसमें नहीं रखेंगे, है ना, इसमें रखो माइनस का तो कितना हो जाएगा भाई, ये प्लस का 1 हो जाएगा बट्टे माइनस का 1 प्लस 2 यानी कि 1 हो जाएगा, यानी कि b बराबर 1 आ गया। फिर हमने क्या किया, इसे तोड़ लिया, रखा इसे, तो ये कितना आ जाएगा भाई, वही सेम इंटीग्रेशन, लिमिट भी बदलना होगा, जब 0 रखोगे यहाँ पे तो 1 आ जाएगी और यहाँ पे जब पाई बाई 2 रखोगे तो 0 आ जाएगी, यानी कि अब हमारे पास जो लिमिट हो गई है वो हो गई है 1 से 0, 1 से 0, है ना। और ए का वैल्यू कितना आया, माइनस का 2 बाई हो जाएगा, कन्वर्ट करेंगे t plus 2, है ना, ए का वैल्यू t plus 2 और ये dx हो गया, प्लस में एक टर्म और है हमारे पास, इंटीग्रेशन करेंगे 1 से 0 और ये हो जाएगा ए बी की वैल्यू तो 1 ही है, dx बटे t plus 1, है ना, t plus 1। इसका जो डिफरेंशिएशन हो जाएगा वो, सॉरी इंटीग्रेशन हो जाएगा, कितना हो जाएगा log t plus 2, log t plus 2 और माइनस का 2 चुपचाप सामने रहेगा, घबराना बिल्कुल नहीं है ये, है ना। तो चलो इसी तरह से उसे भी कर लेते हैं पहले, फिर रख देते हैं दोनों। प्लस इसका क्या हो जाएगा log t plus 1, 1 limit apply कर देते हैं 1 से 0। तो पहले 0 रखेंगे, देखो यहाँ पे यही टर्म्स लिखे हुए हैं, 0 रखेंगे यहाँ पे तो 2 log ये 0 हो जाएगा, 2 log 2 हो जाएगा। फिर इसके साथ 0 रखेंगे तो चूंकि log 1 log 1 की वैल्यू 0 होती है तो सिस्टम का कोई मतलब ही नहीं। अब माइनस करके लोअर लिमिट रखना है, माइनस लोअर लिमिट, यहाँ पे 1 रखेंगे तो log 3 बन जाएगा, ये देखो log 2 log 3 हो गया। फिर यहाँ 1 रखोगे तो log 2 हो जाएगा, माइनस log 2 हो जाएगा। फिर ये कितना हो जाएगा 2 log 3 है, 2 ये पहले लिखा हुआ है ना, इसको यहाँ पे ले जाओ 2 की पावर 3, यानी कि हमें पता है कि m log n है ना, तो हम लिख सकते हैं log n की पावर m, है ना, पावर में चला जाएगा, जो यहाँ पे नंबर होगा मल्टीप्लाई में ऊपर पावर में चला जाएगा, तो 2 की पावर 3 9 बन जाएगा। और देखो यहाँ पे माइनस 2 log 2 और माइनस log 2 मिला के 3 log 2 हो जाएंगे, ये कितना हो जाएगा 3 log 2। इसी तरह से इसका भी क्या हो जाएगा log 2 की पावर 3 हो जाएगा, यानी log 8 हो जाएगा। फिर ये क्या लिखा हुआ है log 9 माइनस log 8, इसे हम क्या लिख सकते हैं log 9 बाई 8, है ना, ये लिख सकते हैं। कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा, है ना। चलेंगे इसके बाद क्वेश्चन नंबर 99 देखेंगे। 99 में कह रहा है कि 9 वस्तुओं का माध्य भार जो कितना है, है ना, 9 वस्तुएं हैं हमारे पास, 9 वस्तुओं का जो माध्य भार दिया गया है वो कितना दिया गया है 15 है, है ना। अच्छा 9 वस्तुओं का 15 है, तो इनका कुल भार कितना हो जाएगा 15 गुणे 9, है ना, कितना हो जाएगा 15 नहीं कितना हो जाएगा 135, इनका 9 का हो गया। कह रहा है यदि एक वस्तु और जोड़ दी जाए, यानी कि वस्तुएं कितनी हो जाए हमारे पास, पहले कितनी थी 9, अब वस्तुएं हो गई 10, तो ये कितना हो रहा है 160 हो रहा है, यानी कि 10 के वस्तुओं का कुल भार कितना हो जाएगा 160। तो कह रहा है 10वीं वस्तु जो एक्स्ट्रा जोड़ी गई, भाई इसमें 9 वस्तुओं का कुल भार है, इसमें 10 वस्तुओं का कुल भार है, तो 10 वाले में 9 वाली को घटा दें, एक जो होगी वो भी अपने आप निकल जाएगी। घटा दीजिए भाई, 10 में 5 गए 5 और यहाँ पे 5 5 में 3 गए 2, है ना, कितना होगा 25 किलोग्राम की वो वस्तु होगी, है ना, 25 किलोग्राम की वस्तु होगी।
कह दो परिमित समुच्चयों में क्रमशः m तथा n अवयव है, प्रथम समुच्चय के उप समुच्चय है ना, यहाँ पे सबसेट की बात की गई है, और दूसरे उप समुच्चयों के अवयवों की संख्या से, है ना। अच्छा, प्रथम समुच्चय, तो प्रथम वाले में कितनी है, 2 की पावर m है, तो इसके उप समुच्चय कितने हो जाएंगे, 2 की पावर m, और दूसरे वाले कितने हो जाएंगे, 2 की पावर n हो जाएंगे, के उप समुच्चयों की संख्या से। क्वेश्चन कह रहा है कि प्रथम समुच्चय के उपसमुच्चयों की संख्या दूसरे समुच्चय के उपसमुच्चयों की संख्या से 56 अधिक है, तो पहले वाले में ज्यादा है, है ना, पहले वाले में ज्यादा है, यानी कि ये हो जाएगा कितना, 56, कितना हो जाएगा ये 56। तो प्रश्न में हमसे पूछा है कि m square plus n square का वैल्यू क्या होगा, है ना, m square plus n square का वैल्यू क्या होगा। देखिएगा यहाँ पे क्या हो गया, कह रहा है कि जिसमें m है उसके जो सबसेट होंगे 2 की पावर m हो जाएंगे, और जिसमें n अवयव दिए गए उसके सबसेट जो होंगे 2 की पावर n हो जाएंगे। कह रहा है दोनों का जो डिफरेंस है वो 56 है, है ना। तो यही कहना चाह रहा है कि ये वाले में ज्यादा है, इस वाले में कम है, तो घटाने कितना आना चाहिए, 56 आना चाहिए। चलिएगा, तो ये हो जाएगा 2 की पावर m minus की 2 की power n is equal to, इसे हम लिख सकते हैं 8 7 56 होता है, यानी कि 2 की घात 3 इंटू कितना 7। अब देखो यहाँ पे नॉर्मली तो ऐसे निकालना मुश्किल हो रहा है, हम क्या करें यहाँ पे 2 की पावर n ले लें कॉमन, 2 की पावर n जब हम कॉमन लेंगे तो ये कितना हो जाएगा 2 की पावर m बटे 2 की पावर n, तो ये माइनस में चली जाएगी और माइनस का 1 बच जाएगा, is equal to 2 की पावर 3 इंटू कितना हो जाएगा 7। अब देखो कंपेयर कर लेते हैं दोनों तरफ से, है ना, 2 की पावर n, देखो 2 की पावर n ये वाला फैक्टर से कंपेयर कर लो और इसको इससे कंपेयर कर लेंगे, तो ये हो जाएगा 2 की पावर n की 2 की पावर 3, तो यानी यहाँ से हो गया n बराबर 3, है ना, कितना हो गया n बराबर 3। और ये कितना हो जाएगा, ये वाला टर्म जो है 2 की power m minus 1 minus 1 बराबर कितना 7, 2 की power m minus n is equal to कितना हो जाएगा 8, यानी कि 2m minus n equal to हो जाएगा 2 की पावर 3, यानी कि ये 3 आ जाएगा। चलो n की वैल्यू 3 रख दो यहाँ पे, तो m बराबर कितना हो जाएगा 3 प्लस 3, m बराबर कितना आ जाएगा 6। हमसे प्रश्न में पूछा m square plus n square का वैल्यू क्या होगा, m square यानी कि 6 36 प्लस 9, 36 और 9 कितना होता है 45, है ना, 45 कहीं पे नहीं दिया इसलिए उपर्युक्त में से कोई नहीं ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिएगा इस वीडियो में हम लोगों ने, इस लेक्चर में, सेगमेंट में हम लोगों ने 100 क्वेश्चन कवर कर लिए हैं। अगले सेगमेंट में हम लोग 25 क्वेश्चन करेंगे। ओके, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और मोटिवेशन के रूप में सबसे ज्यादा जो जरूरी है कमेंट में एक पॉजिटिव अपना जो प्यार है वो जरूर बरसाने का कष्ट करें। धन्यवाद, जय हिंद।